बंते जी ये कहा जा रहा है बाबाव दौरा की जो लोग भी बागेस्वर धामौले बाबा का बिरोध कर रहे हैं वो सभी के सभी सनातन धर्म का बिरोध कर रहे हैं सनातनी लोगों का बिरोध कर रहे हैं बार-बार ये बात सही है कि आप जो कह रहें कि सनातनी लोगों का विरोध कर रहे हैं बार-बार ध्रहंदर सास्त्री ने भी कहा कि मैं सनातनी हूँ और मैं सनातन को बचाने का काम कर रहा हूँ तो भारत के लोग उससे ये पूछ ले पहले कि वो हिंदू है या सनातनी है या फिर तीसा नंबर ब्रह्मन है ये मैं सवाल आप के लिए छोड़ रहा हूँ उससे पूछो आप सनातनी है या हिंदू है या इन दोनों के बाद क्या ब्रह्मन है तो जवाब आएगा वो पहले ब्रह्मन है और जो ब्रह्मन है वो सुनातन को तो मानता ही नहीं है क्योंकि सुनातन का तो जो मतलब है वो प्रकर्ति है वेद नहीं है, सास्त्र नहीं है समाज को अंतर का नहीं पता कि सुनातन की परिभासा क्या है और ब्रह्मन की परिभासा क्या है ब्रहमन जीवित है साहितों पर, सास्त्रों पर, वेदों पर, उपनिसोदों पर, और वेदों पर, उपनिसोदों पर सनातन नहीं चलता, सनातन चलता है प्रकर्ति के कानून पर, सनातन का मतलब है जो प्रकर्ति का कानून है, वो सनातन का कानून है, तो जाके द्रिंदर सास्त पूछहो कि तुम प्रकष्टे के कानुन को मान्ते हो तुम मानने से इंकार करते। कोलख कोई भी तो कि। यृषे। जिन्होंने सनातन की बात करी जो सच्चे सनातनी थे जो सच्चे प्रकरती के पोसक थे जो सच्चे प्रकरती के समर्थक थे वो केवल भारत के दोवीर बुद्ध और महवीर मतलब आपके कहने का मतलब यह कि जो लोग यह कहते हैं हिंदू हैं हम सनातनी हैं वो लोग ढोंगी है असली सनातनी बोधिष्ट लोग ही है असली सनातनी बोधिष्ट है और महाविर के मानने वाले लोग है जो प्रकरति के नियम को मानते हैं को कि इनके हां ना वेद माने जात चाहत जोटी से कहावत सुनी है कि ध्रैंद्र सास्त्री जैसे ही इनके पूरवाज थेक उनका भी नाम रहा होगा कोई सास्त्री होगे तो वह एक किसान के घर पर चले गे उस किसान ने इसलिए उन सास्त्री को बुलाया कि वह अपने खेत में तूवेल लगाना चाहते थी, तूवेल, तो अब सात्री जी जमीन के चारो तरफ घूम कर देखा, तो सात्री जी कहते है, वह तुम्हारी जमीन में पानी नहीं है, तुम्हें ये खेत बेचना होगा, जानती हो क्यों कि कोई भी ब्रहमन ने चाहता कि इस बहुजन समाज के पास जमीन जाइदा वैपार हो कोई ने चाहता इसलिए उससे जूट कहा गया कि तुम्हारी जमीन में पानी नहीं तुम्हें जमीन को बेश दो किसान ने कहा कि सास्त्री जाओ घर पे भोजन कर लीजिए जैसे सास्त्री उसके घर भोजन के लिए गए किसान की पत्री ने भोजन तयार करा तो उसने अपनी पती से पूछा कि सास्त्री जमीन का मौइना करका है जमीन का पूरा पूरा परिसमन किया है तो क्या सास्त्री ने फ़येगे तो किसान ने रोते विए अपने आशों गिराते विए अपनी पत्तिनी से का अब राक्राव किसान की पत्तनी शांकी थी उसने ताल चाफल में क्या करा सब और उसको बोलते हैं सक्रावाँ सक्रावां में कि हम मतलब होता था कि चावल और घी पर बुरा डाल Freddie Kruse बाबा में तो आपका अपमाण नहीं कर सकता क्योंकि ब्रहामनों का अपमान करना तो अधर्म हो मैं नरत में जाओंगा इसाओं अपमान कर सकता ये समाज को बार बार याद दिलाए जाता है कि ब्रहामनों का आपमान नहीं करना चाहिए वह किसान ने भी कहा ब्रह्मन देवता मैं तो आपका अपमानी कर सकता आपके सामने शक्राना है तो फिर गिवकूब मेरी आखों से देख यह शक्राना नहीं चावल यह गिवल स्ट्री छो तू तीर इन चावलों के नीचे घी और बुरे को नहीं देख सकता तु तू मेरे ज सास्त्री का ढूंग इसे कहते सास्त्री का ढूंग यानि कहना यही कि जो शास्त्री अपनी कि अपनी इजजत रहा जो अपनी विरासत को नी बचा पाज緊 घृप Soo कि तुम्हें क्या बचाएगा अभी में जो सी मट भगवान का मंदिर चक्तना चूर होने वाला है वो उसको नहीं बचा रहे वो तुम्हें क्या बचाएगे तो मेरा यह कि यह सब पाखंड के माध्यम से है कि तुम्हारी सारी हुपरी तुम्हारा सारा चमतकार बुद्ध पे क्यों नहीं असर करता है मैं एक कथा वाचक की कथा सुनना था नाम है उनका वरंदवन में रहते अनिरुद्धचारिये अनिरुद्धचारिये मैं कथा वाचक को कभी कभी सुनता हूँ तो मुझे हसी आती है कि कथा वाचक के पास बिल्कुल भी ज्यान नहीं है अनिरुद्धचारिये क्या कहते है कि हमारे 24 सु अवतार में वो 24 संक्या बताते है कि 24 सु अवतार में बुद्ध को अवतारों की स समाज को देखना चाहिए कि महामुर्खों का नाम इसी स्रेणी में आता जैसे अनुरुद्धाचारी को यह मालूमने कि तुम बुद्ध का नाम ले रहे हो और करें बुद्ध को मान नहीं मिला तो उनको जानना चाहिए कि तुम्हारे प्रोसी मुल्क थाइलेंड, बर्मा, कमबोडिया, वेतनाम, मयमार, इंडोनेसिया, मलेसिया ये बुद्धिष्ट कंट्रिया है और दुनिया के तीसरे नंबर के सबसे बड़ी आबादी वो बुद्ध समाज के जो बुद्ध को मानती है जापान जो दुनिया की सबसे हाई टेक्नलोजी का अविस्कार करता है जो बड़े बड़े टेक्नलोजी के पार्ट्स बनाता है वो पूरा जापान बुद्धिष्ट है अनिनुद्धचारी वो तुम्हारे उपर डिपैंडिड नहीं है तुम्हारे पाखंड के उपर ब चपे गे ते किताब के दुनिया में लाइट ओप एशिया बुद्ध है और आज तो वरतमान में अगर कभी मैगजिन चपेगी तो लोग अब जा वर्ल्ड ओप एशिया कहें गें तो यह आपको जानना होगा मेरे भं मित्रो साथियों की पुरी दुनिया में बुद्ध जैसा कोई नहीं हो सकता चलते चलते हमारे दर्सक बंदु जो देख रहे उनको क्या संदेश देना चाहेंगे जो लोग ऐसे बाबाओ के चुंगल में फसे हुए हैं ऐसे बाबाओ के पंडाल में जाते हैं दान चढ़ावा देते हैं देखे मैं उनसे यह कऊंगा कि अगर आप ऐ कोई बाबान चुकां उनको भोजन ही सकता कोई जादू और तुमने भी जाके दरबार में यह गोहर नहीं लगाई कि हमारे देश में लाखों लोग जो भीक मंगे हैं जो भीक मांगने सड़कों पर क्या उनको भीक मांगने से मुक्टी मिलेगी तुमने वो चमतकार नहीं देखा उनका फिर तुमने यह नहीं का बाबा से कि बाबा ह हमारे देश में लाखों लोग इलाज के आभाव में मर जाते हैं वो अभी दिन दूर नहीं है अभी तो 19 और 20 और 21 कि तीन साल पूरी दुनिया पर संकट का था तब तुम्हें कोई दिवेदर्बार नहीं समझ में आया और मैं किवल ध्रेंदर साश्त्री को नहीं कर रहा हूं पूरी इसायत को कह रहा हो पूरेहिसलामिक कह रहा हो और पूरेहिंदु ध्र đãष़म के पाखंडियों को कह रहा हो किआ कि आपके। जब तुमारे मंद्रों भी ताले थे, भगवानों के मंद्रों पे ताले जड़ दिये गए, मज्जितों पे ताले जड़ दिये गए, चर्च पे ताले जड़ दिये गए, ना उसमें अल्ला ता ना भगवान ता ना इस्वर ता ना खुदा ता ना परमेश्वर था, जब लो कि चमतकार अब कहां गया चमतकार को देखना ही था रिव्वे सक्की को देखना यह था दिरंदरत्त साथ्टिर जैसे बागेस्वरधाम जासे चमतकार का प्जावा कर्ने वालों के सच को जानना था तो कörung काल में जानना था और आज भी जानना तो जानो उसे कि अपना चनदीगर भल्बार होस्पिटल वस बने हैं अपना दर्वार होस्पिटल में जाकर लगाओ और वह。」 दवा के बिना doctor के तुम उनको ठीक करके दिखाओ और live telecast और media भी फिसको उनको promote करे क्यों media जूट को सच दिखाने कोशिस कर रही हरे सच को सच दिखाओ और ऐसे दरबार लगाने मालों से ऐसे साष्ट्रों से उनको challenge करो कि तुम अपना दर्बार हॉस्पिटलों में लगाओ जिन लोग पास दवा नहीं है इलाज कराने के लिए जिनके पास अपने बिमारी को ठीक करने का पैसा नहीं है ऐसे लोगों कम से कम इलाज तो हो जाएगा तो मेरा यही संदेश है कि दर्बार लगाना है तो हॉस्पिटल में लगाओ दर्बार लगाना है तो गरीबी मुक्ति का लगाओ दर्बार लगाना है तो ऐसिक्सा से सिक्षित होने का लगाओ अगर यह दर्बार लगा कि अगर तुमने पडिवर्तन समाज में लाया तो तु तुम सच्चे फिर दिवे सक्ति वाले हों। मेरा यही कहना है। तुम सम्ता बंधुता एकता और सम्ता अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा आसे ही। आप अपनी साहता राशी नीचे दिखे खाते में जमा करा सकते हैं खाता धारत गौतम रतना खाता संख्या 3169-5768-651 IFSC Code SBIN 0060336 Bank भारती स्क्रीट बैंक आप हमारे बैंक खाते का विबरन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं मैं गौतम रतना आपका बहुजन फिम प्रोड़क्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोड़क्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं आपको फिल्म से रिलेटिड कुछ भी प्रोडेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेट अप है जिसमें फिल्म कैमरा है शुटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है सारा एट टू जैट एक ही जगे पर आपको हमारे यहां पर मिल जाएगा तो दोस्तों आप हमारे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 981 0085714 और 851 0005714 हमारे वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं gothamfilmsproduction at the rate gmail.com पर धन्यवाद